हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक क्रेकर है मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन और वेसम्युक्ति तग्य हूँ मैं आए आप से बात करने वाला हूँ इटिंग डिसार्ड मतलब ज्यादा खाने की बिमारी बुलीमिया इसमें होता क्या है कि ये बिमारे में बहुत जादा खाने की इच्छा होती बहुत भूग भी लगती है और बहुत खाते भी है और ये वेक्तियों को जो भी मतलब दिखा हो खाते रहते हो कभी-कभी तो उनको ऐसा हो जाता है कि पेट बहुत फुलावा रहता है खाने की मतलब बिल्कुल इच्छा भी नहीं है और तबी भी वह खाएंगे और एकदम डिसकमपट हो जाएंगा और फिर इससे एक तो बजन बहुत जादा बढ़ेंगा और फिर कुछ व्यक्ति क्या करेंगे कि उल्टियां करेंगे और उल्टियां करके निकाल देंगे या फिर लूज मोशन की गोलियां के लेंगे ताकि उनको संडाज जो है वो ज्यादा होके वो निकल जाएंगा करके देखते है यह फिर उल्डिया करेंगे उगली डाल डाल के उल्डिया करेंगे तो कुछ लोग तो फिर बजन परावर रखेंगे क्यूंकि ज्istant and तो वो बाहर निकाल के देंगे और बाहर फिक देंगे जितना खाया हुथता मगर कुछ लोग जो है वो खाते रहेंगे और बाहर निकालेंगे ना उल्डिया करेंगे ना लेटरिन के बाद माध्यम से बाहर निकालेंगे वो खाते रहेंगे और फिर बहुत ज्यादा बजन बहुत मौते रहते हैं बहुत ज्यादा वजन रघता है और वजन दिन बजिन बढ़ते हैं ज्यादा सोते है अक्टिविटी कम और उनको खाणे में बहुत प्यार रहता है और उनको कुछ भी चलता है काने मैं ऐसा नहीं यह होना वो होना जो चाहिए वो चलता है उनको ग्चाँ आप टो ज्यादा बजन्ग बढ़ने से फिर बाकि जो ऑर वेट की बिमारी है मतलब मौता पन जो है मौटा पो इसके जो बिमारी वो और ज्यादा लगती है जैसे के डाई-बटीस है शुगर की बीमारी या ब्लड प्रेशर है वो बीमारी एंको होती रहती है और बाकी भी ओर वेट की जो है कि मतलब हल चल नहीं होने से फिर काफी पेट में परेशा नहीं है फिर उंगलियां डाल डाल के समझे वो उल्टी करती है तो अंदर अलसर्फ मुह में तो वो जादा वेट और जो फाइबर होना ची या प्रोटीना ची वो खाने में रहेंगा तो उससे फिर तकलीप और फिर इसका इलाज जो है वो उनको देखना पड़ता है कि यह खाता क्यों है एक तो गया है कि डिप्रेशन की वज़े से आदमी खा सकता है जादा कि डिप्रेशन अधैने अंडरलैंग और उसके वैसे वो खाता है यह सको एंग्जैटी यह टेंशन की विमारी और एंग्जैटी वज़े से आदमी खाना खा रहा किया तो फिर डिप्रेशन का इलाज करना पडेंगा या एंग्जैटी का कि रिप्डोटी करना पड़ेगा तर कुछ लोग है। रहे हैं और नहीं तो फिर उसको सील स्था बुलीमिया नर्वोजा है नामिये बीमारी agd बुलीमिया नर्वोजा और और टुभि बींचीटिंग डिसाउड ऐं ब Mich cheesy बिए मतलब बडिक Will कि यहां तो बींज इतिंग्ड रहो सकती है श्यूंगर बिंज इतिंग्ड रहा सकती है है यह अधे दुसरे यह दुस्onne हिलाज साइकोधरेपी काउंसिलिंग उनके माध्यम से होता है या फिर कुछ दवाईया भी नई निकलिए उससे भी उसका हिलाज हो सकता है आपके आजुब आजुब ऐसे काफी सारे लोग होंगे कि जिनको यह बुलीमिया नर्वोस हांगा या बिंज इटिंग डिसॉडर न इसके लिए आपका भी हाथ लगेगा लोगों को मांसिक बिमारिया कम से कम रहेंगी लोग ज़्यादा स्यादा प्रॉड़क्टिव रहेंगे और हमारा दिश आगे बढ़ेगा तो धैंकि वेरी मंच जरूर शेयर करो आपके फेस्बूक और वाटसेप के उपर और लाइक क शेयर करो सब्सक्राइब करो